असलालेकूम, बहुत सलाम शाजी मुझे बताना है कि मेरी बेटी थी बेटी थी तो मतलब है है जी तो शाजी उसे ना चार महीने से अलर्जी थी और इतना उसका अलाज करवाया आउट ओफ सिटी भी मैं लेके गई सारी सेविंग मैंने उस पर लगाई और लेकिन उसे फरक नहीं पड़ा तो आपसे बात हुई तो आपने कहा कि जब भी दूर पलाना है नहीं से तो बिसमिल्ला पहले पंड़नेंगे फिर पलाना है तो मैंने ऐसे ही किया तो वो मतलब वो होटी गई दूर पीटी गई और शाजी अब 70% माशाओला वो ठीक है माशाओला तस गुड़ और उमर कितनी है बच्ची की शाजी अब साल की होगी है एक साल की और एक माँ चार-पांच मीने से शाजी मैं बड़ा तंग हुई इतना उसका अलाज करवाया लेकिन कहीं से फरक नहीं पड़ा फिर तंग आकर मैंने सारी मैडिसन बंद कर दी आपसे बात हुई तो उसके बाद मैंने कोई मैडिसन यूज नहीं की तो माशाओला से अब 70% वो ठीक है देगे मैं एक बात बताऊ हूँ अभी टेस्टिमोनी भी आगई है यह एक और बात बताता है हमारे अबबा जो है न जो कुछ खाते थे जो कुछ खाते थे घर से बाहर निकलने से पहले गाड़ी में बैटने के बाद और कोई भी नया काम या काम शुरू करने से पहले या नक्ष लिखने से पहले या लिखत का काम जो करते थे ना वो यो कि पहले लिखा जाता है ना कागस के उपर ये करने से पहले उन्नीस दफ़ा बिस्मिल्लाइ और माले रहीम पढ़ते थे वो कहते थे इस से जो है ना अल्ला की मर्जी और उसकी जो शुरुआत है अल्ला के नाम से होती है तो इसके अंदर जो है अगर ये कहा जाए कि बिस्मिल्ला में शिफा नहीं है तो इसका मतलब कुरान में शिफा नहीं है कुरान खुद जने कि उसके अंदर है कि कुल हिकमत है कुरान ना हिकमत का मतलब होता है तूर रिजॉल्व बिमारी का हल होता है रिजॉल्व होता है इलाज होता है पहले तश्खीस होती है डाइगनोज होता है उसके बाद फिर हल होता है और इलाज होता है अंदाजाई नहीं लगा सकते हैं लोग समझते हैं कि ये वजाइफ की वज़े से वजाइफ की वज़े नहीं है ये बिस्मिल्ला की वज़े है ये बिस्मिल्ला की वज़े है